Kisan bhaiyon, hari mirch ki bumper paidawar ke liye Kya Karen, hari mirch ki bumper paidawar ke liye Kya Karen, चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को अंत तक अवश्य देखते रहिएगा। नमस्कार Kisan bhaiyon, मैं हूं आपका दोस्त सत्या। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Satya Support. Kisan bhaiyon, hari mirch की यदि आप बम्पर पैदावार लेना चाहते हैं अपने खेत से तो क्या करेंगे? सबसे पहले Kisan bhaiyon, आपको भूमि का चयन करना होगा। जिस खेत में आप hari mirch लगाना चाहते हैं उस खेत की मिट्टी एकदम बुर्राट होनी चाहिए, एकदम भुरभुरी होनी चाहिए, रेतीली टाइप की होनी चाहिए, जिसे गांव में हमारे किसान भाई सिबाई मिट्टी भी बोलते हैं, कुछ रेतीली मिट्टी भी बोलते हैं। तो इसे hari mirch के लिए बलुई टाइप की, बलुई दोमट मिट्टी का आप चयन करें, बम्पर पैदावार होगी। अब इसमें आप बम्पर पैदावार करने के लिए क्या लगाएंगे और कौन सी वैरायटी लगाएंगे? Kisan bhaiyon, खेत को पहले अच्छी तरह बढ़िया से जुताई करवा लेना है। जुताई करवाने के बाद उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा सड़ी हुई गोबर की खाद डालना है। Kisan bhaiyon, मैं अपने एक्सपीरियंस की बात आपको बता रहा हूँ। मैंने hari mirch ki kheti की है और ये बलुई मिट्टी में बहुत ही बढ़िया मिर्च होती है, कोई रोग भी नहीं लगता है रेतीली मिट्टी में यदि आप hari mirch ki kheti करेंगे तो। बशर्ते आपको ध्यान रखना है, खेत की उर्वरक क्षमता को पहले ही बढ़ा लेना है, खेत को ताकतवर कर लेना है। उर्वरक डाल के सड़ी हुई गोबर की खाद खेत में डालकर खेत की उर्वरक क्षमता को पहले ही बढ़ा लेना है। दूसरी बात, आप बढ़िया से बढ़िया वैरायटी की मिर्च लगाएं जो कि चटपटी होनी चाहिए और मिर्च भी पतली लंबी थोड़ी होनी चाहिए। आप ऐसे किसी भी वैरायटी को लगा देंगे तो भी आपको पैदावार नहीं मिलेगी। आप कई किसानों से ये अच्छी तरह जान लें कि कौन सी मिर्च की वैरायटी लगाएं, कौन सी वैरायटी की मिर्च लगाएं जिससे ज़्यादा पैदावार हो। Kisan bhaiyon, आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये है जीरो अठहत्तर। इसकी बहुत ही बढ़िया पैदावार है और ना तो इसकी मिर्च अधिक मोटी होती है और ना ही लंबी, एकदम पतली मिर्च होती है और चटपटी होती है।
यदि इस मिर्च को आप लाल करना चाहें तो खेत में ही पौधे पर लाल मिर्च कर सकते हैं और सुखा सकते हैं। आप इसको लाल करके भी बेच सकते हैं, अधिक पैसा कमा सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको ध्यान रखना है, आप जिस खेत का चयन करें उसकी बलुई मिट्टी होनी चाहिए, रेतीली टाइप का खेत होना चाहिए और वैरायटी बढ़िया लगाएं ताकि पैदावार अच्छी हो। तो किसान भाइयों, यदि आप हमारे और भी नॉलेज भरे वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों में शेयर करें और एक प्यारा सा कमेंट करें। और अब हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।